कि नमस्कार मैं हूं राजन जहां आप देख रहें मिशी भारत आज हमारे साथ खाश व्यापान उंपरकार दिदूडी जी है जो एड़ोकेट भी है और कॉंग्रेस के वरिश में अभी है और उन्होंने अभी-अभी पार्टी की जो सदेशता है उसे इतिफा दिया है नमस्कार सर अभी-अभी आपने इस्तिफा दिया है क्या कहें नहीं है इस्तिफा दिया है मैं पिछले 30-35 साल से कॉम्रेस पार्टी में हूं और एक कार्य करता के रुट में भी मैं काम किया है और काफी ऐजे 25 साल तक मैं महासर्ची परपर रहा पर्देश का AICC का मेंबर भी काफी पोस्टों में पस्पद रही है लोग जानना चाते हैं कि आप इने अचानक इन फैसले का काम यही है कि जो अलाइंस होए भी इसके विरोद में मैंने क्योंकि ये अलाइंस जो है वो तालमेल वाला अलाइंस नहीं है क्योंकि आमादी पार्टी जो है इन्होंने ही हमक कॉंग्रेस को गाली देखर को विरूथ बोलकर, कॉंग्रेस के नेतां को भिष्टाचारी बोलकर, जब दिल्ली के लोगों बोलकर दिल्ली को नो तुम्रा किया। गुम्रा करके ये सफ़्ता में आ गई है। आजा मेरी लोगों के साथ गड़बंधन कर रही है, वो मुझे पसंद रही था, मैं उसे सहमद भी था, और यह भावना मेरी ही नहीं है, दिल्ली के हजार और हजारो कारेकरताओं के भी यह भावना है, और उस भावना को मैंने रिस्तिपर देकर रिट गट गिया है, जब गड़ पात चल रही था, हमारे अरुट स्री अर्विंदर सिंह लवडी जी दिल्ली के अठक्स है, उस समय अठक्स थे, अब नहीं है, उन्होंने भी पार्टी किसी वादे दिया, जब जिस समय वा अठक्स थे, उस समय मैंने भी उनको जाकर का था, तकि इकट बंदन नहीं कॉंगरेस पार्टी का जो वर्कर है जहां पर कॉंगरेस का कंडेट नहीं है, तो मुझे लगता है आम आदमी कंडेट को वोट नहीं है. मतलब जो गडवन्दन हुआ है तो पेपर में हुआ है? कोई भी मैंने बहुत सारे कॉंगरेस का कंडेट नहीं है, तो मुझे ऐसा लगता है कि निस्ची तरूप से आम आदमी कंडेट को वोट नहीं देगा. इधर से एक तरफ साहिरान बहलवान जी है, गडवन्दन की उमिदवार है और एक तरफ रामविर्शिम बिदोडी है, जो है अब बीजेपी की तरफ से, क्या लग रहा है साथ, क्या महौल है? बीजी बीजी देगी, लोग मोजी जी को वोड़े रहे हैं, और जहां तक उमिदवारी की बात है, अगर दोनों उमिदवारों को आप तुलना करें, तो रामविर्शिम बैता वे उमिदवार अच्छे प्रिकास को शी है, उन्होंने अपने अपने चेतर में आप पदर्प की लेज़िए हैं, कुछ ही नहीं देगी, दाम को स्कूल पो आया है उन्होंने प्रफिकास करने में अपने लोगों का और कहना है कि एक वरत्मान सांतरच का टिकट काट कर पार्टी किसी दूसरे उमिदवार को बनाया गया है, क्या दूसरा है? यह दो पार्टी का फैसला बीजेशी का फैसला है, अब किसको टिकट तहीं जिसको नहीं तहीं है, इनका फैसला सुना है, क्या अटेस है. क्योंकि आज केजरीवाल की वाइस रैली कर रही है यहाँ देवली के प्रवार? जिल्दे में कोई सामरूथी नहीं है, बलकि लोग आम आदमी का जो वोटर है, सपोर्टर वो नहराज है, जो सकंट से बरष्टा चारमेर की काई के मंत्री मंत्री जिल में पड़ा हुगा है, बरष्टा जारी को किस बात के सामरूथी काई कि नहीं मिल रही है. वुफोर अमार भूरती आत्राइ। नहीं के लिए भी माइलां के लोग ख़ीयों के लिए तियात्रा पे ली गए हैं। याल्या गाहिक है। एक स्कुल तो बता दो कौन से कुला नए आम और मौला करीनों के आप पुरी जाकर देखो चाल दो दिये हैं लोक पुड़ानी है, बन पड़नी हैं, कंदी पड़ी हैं, बुटे बसे हैं सुने, आप जाएए पुदी जाएए मौला करीनी है उनका स्लोगन अभी चल रहा है कि हम जेल में केजरी वाले हैं लेकि उन जानगूती वोट है लोग पर चोट देंगे तो सर दक्षने दिल्ली की बात कर रहे हैं कि तरफ गद्दावर निदा रामगिर शिंग यह और इस तरफ साही राम जी है और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी कुछ बहुत सारे खरे हुए है तो सर क्या लग रहा है जबार किसी तरफ मोह जाए है दिल्ली में 65% बोट जाए है और सब दिल्ली में 65% बोट वोट पकार में रहे हैं कि में कोई हवा में बात नहीं कर दा दा पॉलिटिकल बात नहीं ही जो वास्टिक्ट शिती है वह इनकाया क्या कोंग्रेस कारेकर्टा की बात रहूल गांदी तक नहीं पहुच पाई ? जिसे पाटी की जो कारेकर्ता है और वडिश्ट जो इतने सालों से पाटी की लिए काम कर रहे है निश्वार्द बाहो से वह आजि फटी की छोड़ कर जा रहे है मीजी पी मुझे मालूम नहीं, नहीं पहुक्तर करता कि पुंस। फर्डेसर सदक्स करती ही है। कि पुंस आ हे हम तब हुष्ट है मैंने फुरिषर कुछ बसुद कोहारी है। अमर आगे क्या हुआ देशते थíst तो फर्डेसर को समय है... कि मैं गड़बंधन के खलाप तो हमारी बात भी सावीत हो लिए है तो आप मेना मेरा सोचल मीडिया प्रोटर लेखिये पेस्पिल लेखिये तो रान में कि पिकिति मैं हमें इस साथ इस गड़बंधन के गरोगन हो तो एक तरफ राउल गांधी के गरेंटी है और एक तरफ मो कि अगा इसमें को ई शंकार नहीं होनी चाहिए और दिली की बात करें विदकीम दिली है लास्ट मेरा कोशन यही रहेगा कितने हजार वोटों से राम्विर सिंविदोरी यहां से लीड सरेंगे राम्विर सिंविदोरी जादा लेंगे 25 परशेंट यह लेंगे तो थीस अब डिपेंड करता है कितनी अगर 15 लाग वोट पढ़ती है, तो 30 परसंट का डिपनेंस तो 44 लाग वोटों से डिपनेंस होगा, 14 लाग है तो परसंटेंस 30 परसंट का डिपनेंस आमाधी पार्टी बीजिटी में रहेगा. आपने तुगलकावाद गाहों के लिए भी बहुत काम किया है, मुझे ऐसा सुनने में आया कि आपने बहुत हरे जो मकाम में तोड़कोर गाहों के लिए प्री और प्वस्ट केस रड़ी से और उन लोगों के लिए हमेसाद खड़े रहे, अम्यार में आपने मंगिर बनवाया आपने बन लोगों से बस्ट से गाहे गणाए काम गनवाने लगों, शहाद रहे दो खिब हिंगा भाविशमम्न है, मैं आप बजने केती में हमेद तो श्रोपन से बहुत है पंए... यस, BJP में ऐसा मिलोना चाहता हूँ और हो जाओं में, क्योंकि अभी मैं नीजी रूप से रामगिल भी सिंग बिजूरी जी से लेरे अपने इनीजी संबन्द है, बहुत अच्छे गनिज संबन्द है, तो उनके नॉमिनिस्टी पर लेखा हूँ, मंचपेखा हूँ, और उसस पर लेखे बने में पार्टे सिंग पर देखे मैं उनके नॉमिनेशन में शामिर हूँ, मेरी चाहिए BJP में शामिर हूँ, BJP को समर्फन कर रहा हूँ, अब कामड़ेश के बड़े निटा भी रहे हैं पूल में, क्या लग़ा हूँ दिली जो कि 7 शीते क्या मॉहल चल रहा है सातों सीटों पर वी जो वी जो इसे टोप मॉर्परखार व्धोडी जी थे, हमने जाना उननों से कि पार्टी सजेट से उनने क्यूं सीफा दिया और जो यहां दक्षिंदिली की बात करें, तो उनका साफ कहना है कि मोदी जी का ना नारा है, चार तोपार और राम वीर शिं कि आपने के थाप मेरा